हेलो स्टूदेंट्स आज हम पढ़ेंगे क्लास 10 एक्सराइज 6.3 क्लास 10 एक्सराइज 6.3 एक्सराइज 6.3 में हम क्या पढ़ेंगे की ट्रेंगल में सिमिलर्टी है और लेकिन वो किस से है एंगल एंगल साइड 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 स portion and also write the pair of similar triangle in the symbolic form और जो हमारे पास triangle similar उसको symbolic form में denote करों देखो first में क्या दे रखा है triangle ABC triangle P क्या हो आर दो triangle दे रखी अब दोनों triangle में similarity देखने हमें क्या क्या similarity angle A is equal to angle P कितने डिग्री यह दोनो 60 degree angle B is equal to angle K is equal to 80 degree और angle C is equal to angle R is equal to 40 degree तो तीनों के तीनों angle क्या है equal है तो हम क्या पोल देंगे triangle ABC similar है यह similarity का हमारे पास symbol है triangle P क्या हो आर दोनों मारे पास क्या है similar है किस से angle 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 से by angle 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 similarity से यह कि हमारे पास क्या है equal इसको हम क्या लिख सकते है AB by P क्या हो sorry AB AB हमारे पास क्या है कितना हमारे पास से उसमें note नहीं कर रखा वह यह कि कितना है आपके पास से distance कितनी है उसको note नहीं कर रखा हमारे पास सर्फ यह दे रखा है तो अमारे पास क्या आजेगा, AB, BY, BC, और थर्ड अमारे पास क्या आजेगा, AC, इसी तरह से इसको विनोट कर लेंगे, P, Q, Q, R और RC, तीनों पॉंट्स को, जो मारे पास इसका फर्स्ट है, इसके फर्स्ट के नीचे, इसके सेकंड के और ये, इसे इनचे, तो में इससे हम क्या बोल देंगे कि एंगल-एंगल similarity है, नेक्स्ट हमारे पास है, second, ABC, ABC, और P, Q, R, ये में देरुखा है, AB हमारे पास कितना है, 2 है, और P किया हमारे पास कितना है, 6 है, BC हमारे पास 2.5 है, यह 4 है तो मैं देखना है कि किस-किस के proportional हो सकता है AB perpendicular है, इधर perpendicular कौन है PR भी हो सकता है, और क्या हूँ, R भी हो सकता है तो 2 का double कर देंगे, तो कितना आएगा 4 आएगा, तो it means AB है, वो किस के है क्या हूँ, R के proportional है AB by क्या हूँ, R is equal to BC 2.5 का double कर दिया PR आजएगा, BC by PR is equal to AC by P क्या हूँ, और तीनों किसके equal है 1 by 2 के, क्योंकि 2 by 4 कितना आएगा 1 by 2, 2.5 by 5, 1 by 2 और 3 by 6 1 by 2, तो किसके equal है, 1 by 2 के अब क्या हो गया, तीनों side equal हो गया तो क्या आप बोल देंगे, by side side side, similar to triangle, ABC similar है triangle, P क्या हूँ, R third है माई पास L, M, P और इधर दे रखाए, D, E, F 2.7 है, 2 और 3 इधर क्या दे रखाए, 4, 5 and 6, अब triangle L, M, P and D, E, F है इनके अंदर कोई भी ratio नहीं है देखो, 3 का double कर दिया 6 आजएगा, 2 का double कर देंगे 4 हो जाएगा, बट 2.7 का double करेंगे तो 5 नहीं हो सकता अब यह तो similarity नहीं है किसी भी ratio में नहीं है तो यह similar नहीं होंगी triangle, L, M, P and D, E, F the ratio of the sides are not equal इनके जो sides की ratio वो equal नहीं है so triangles are not equal तो हम क्या बोल देंगे triangle से equal नहीं है equal नहीं है, तो similar भी नहीं है next है, हमारे पास है L, M, N and P, Q, R अब यह 2.5 है, यह 5 है, यह 70 है इधर 6, 70 और 10 देंगे रखा है अब angle तो हमारे पास equal हो गया angle M है, वो किसके equal हो गया angle L, sorry क्या हो के is equal to 70 degree उसके इलावा हमारे पास क्या है यह 2.5 है 2.5 और यह 5 है तो हमारे पास यह किसी भी ratio में नहीं है 5 का double कर देंगे 10 आजेगा, बट तक क्या 2.5 का double करेंगे 6 हैगा, यह तो possible नहीं है, यह possible नहीं है तो क्या लिख देंगे, M, N by P, Q, not equal to M, L by Q, और यह equal नहीं है, these triangles are not similar as the sides and angles are not equal triangle A, B, C and triangle D, E, F A हमारे पास 80 degree दे रखा है इदर F हमें 80 degree दे रखा है तो angle A is equal to angle F 80 degree, यह 3 है 3 का double 6 हो जाएगा, तो क्या बोल देंगे A, B, अब हमारे पास देखो 80, यहाँ पे अंगल बना हुआ है 80, तो 80 से इदर की लिएनी है हमें, दोनों की, दोनों साइड तो यहाँ भी 80 से इदर والी दोनों साइड लेके चलना है, हमारे पास तो, इदर हमारे पास क्या है AB है, इदर हमारे पास क्या आना चीए D, F आना चीए AB BY DF is equal to होना चीए किसकिम, AC इधर हमारे पास क्या आजएगा AC और इधर क्या आजएगा AC by EFE बट यह दोनों equal है नहीं है अगर यह दोनों हमारे पास equal नहीं है तो हम क्या बोल देंगे तो triangles are not similar as the side से R not equal triangles है हमारी वो similar नहीं है Next है DEF और P क्या हूँ? R D हमारे पास 70 E 80 और F हमारे पास है नहीं F हम निकाल नेंगे 70 plus 80 150 और यह कितना बचेगा 30 तो इन triangle DEF triangle DEF निकालने के लिए angle D plus angle E plus angle F is equal to 180 तिन्यों triangle का sum होता है 180 थर्ड हमने निकाली 70 plus 80 plus F is equal to 180 angle F is equal to 70 plus 80 150 150 माइनस कर दिया तो क्या है? 30 इसी तरह से similarity triangle P क्या हूँ? R में हमारे पास 80 और 30 दे रखा है थर्ड निकाल लेंगी angle P plus 80 plus 30 is equal to 180 80 plus 30 111 इसमें से माइनस कर देंगे 70 तो यह मारे पास 70 बचेगा आप दोनों triangle में angle D है वो P के equal आजेगा 70 E और क्या हूँ 80 है F और R 30 है तिनों angle equal है तो क्या आप बोल देंगे triangle D E F similar है triangle P क्या हूँ? R by angle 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 similarity next है question number 2 in figure triangle O D C आपको एक figure दे रखीए इस figure में क्या दे रखा है? triangle O D C O B C similar है triangle O B A O B A ये दोनों similar है ये दोनों similar है तो इसमें कुछ ना कुछ similarity है तो angles की similarity है sides की similarity या angle sides की similarity कुछ तो similarity है और क्या दे दिया है? angle B O C B O C 125 and C D O C D O ये 70 दे रखा है find करना है D O C हमें find करना है D O C D O C एक तो में ये find करना है एक हमें यह find करना है और थर्ड है OAB यह find करना है आपको यह तीन angles find करने है कैसे find करेंगे देखो DOB हमारे पास क्या है? एक straight line है अगर एक straight line है तो straight line पे अंगल कितना बनता है? 180 का तो यह total angle कितना होगा? 180 तो इसको हमने क्या लिख दिया? angle DOC plus angle COB is equal to 180 angle DOC निकाल लेंगे 180 minus 125, 55 तो यह हमारे पास कितने degree का आगया? 55 degree का यह निकाल लेंगे हमने अब यह अगर 55 है यह 70 है तो 3rd निकाल देंगे हम क्योंकि triangle के 3 angles का सम 180 होता है तो क्या लिख देंगे angle DCO plus angle DOC plus angle CDO is equal to 180 DCO में find करना है is equal to 180 angle DCO is equal to 180 minus 70 minus 55 180 में से 70 और 55 को minus करेंगे 55 आजएगा तो यह हमारे पास कितना आगया? 180 में से minus करने बाद 55 तो हमारे पास यह भी कितनी आई? 55 यह अगर हमारे पास 55 है इसका alternate angle का बनता है? यहां बनेगा इसका alternate angle alternate angle equal होते हैं तो यह इसके equal हो जाएगा यह भी क्या हो जाएगा? 55 यह भी हमारे पास 55 आगया given that अब given में क्या था? कि दोनों triangle similar हैं अगर दोनों triangle similar हैं तो उनके जो sides हैं वो भी similar होंगी यह 70 है तो यह 70 हो गया यह 55 आगया यह भी 55 हो जाएगा और यह भी 55 तो एंगल OAB, OAB किसके equal होगा? एंगल OCD के equal होगा तो यह दोनों क्या हो गया? 55 नेक्स्ट है मारे पास question no.3 diagonal AC and BD of a trapezium ABCD with AB parallel to DC intersect each other at the point O using a similarity for two triangles show that AO by OC is equal to OB by OD given क्या है? एक trapezium है ABCD AC और BD हमारे पास है उसके diagonals हैं फिर AB है वो parallel दे रखा है DC की आब किस point पे cut कर रहे हैं? दोनों के दोनों O point पे cut कर रहे हैं तो हमें एक similarity का हैं यूज करना है और similarity यूज करके हमें प्रूव करना है AO by OC equal है OB by OD के देखो इन triangle DOC हमने triangle ले ली DOC ये वाले triangle ले ली दूसरे triangle ले ली BOA ये वाले triangle होगी दो triangle लेके चल पड़े हम इन दोनों triangles में similarity प्रूव करने कैसे प्रूव करेंगे? देखो triangle CDO angle CDO यहाँ पर जो angle बनेगा इस alternate angle का बनेगा यहाँ बनेगा तो angle ABO angle CDO के इकवल हो जाएगा angle ABO के इकवल हो जाएगा इसी तरह से यहाँ पर जो angle बनेगा DCO उसका alternate इदर हो जाएगा इस angle का हमारे पास नाम क्या है BAO तो यह दो तो हमारे पास angle इकवल हो जाएगा फिर दूसरा हमारे पास alternate interior angles AB parallel to CD ABOCD parallel लेगन के alternate angles हैं वो भी इकवल हो जाएगा थर्ड हमारे पास यहाँ पर जो angle बनेगा उसका vertically opposite यहाँ हो जाएगा तो यह भी इकवल हो जाएगा तो थर्ड क्या लिख देंगे angle DOC is equal to angle AOB vertically opposite angle से equal अब दोनों में क्या हो गई similarity हो गई तो क्या बोल देंगे triangle DOC similar है triangle AOB दोनों similar है अगर similarity है तो हमारे पास किस से क्या similarity है कि DO है वो by की OB क्यों क्योंकि हमारे पास intersect करती है अगर intersect करती है तो half में divide कर रही हाफ में divide कर रही है तो हम क्या बोल देंगे DO by OB equal हो जाएगा किसके OC by OA के equal हो जाएगा बट हमें क्या prove करना है AO by OC prove करना है तो दोनों का रहसी प्रोकल कर देंगे इनका रहसी प्रोकल कर देंगे तो क्या आजेगा OA by OC और इधर क्या आजेगा OB by OD यही हमें prove करना है next है question number 4 in figure एक figure दें रखी है क्यों R by क्यों S is equal to क्यों R by क्यों S क्यों R किसके equal है क्यों S by क्यों S दें रखा है means हमारे पास जो भी PT theorem थी उसके वे से आगे न क्यों R by क्यों S और क्यों T by P R is equal and angle 1 is equal to angle 2 angle 1 और 2 भी equal दे रखे show that triangle P क्यों S triangle हमारे पास कौन सी दे दी P क्यों S यह हमारे पास similar है किसके T क्यों R के यह जो triangle है यह पूरी के similar है यह में प्रूव करके दिखाना है इंटरेंगल P क्यों R लेके चल पड़े हम प्रेंगल P क्यों R में हमारे पास क्या है यह पूरेंगल P क्यों R में यह दे रखा है कि angle 1 और 2 angle equal है तो हम क्या बोल देंगे angle P क्यों R is equal to angle PR क्यों के यह दोनों equal है एंगल वन एंड एंगल टू जब हमारे पास दो एंगल एक्वल है तो साइड भी एक्वल होने चाहिए एंगल टू के सामने साइड को ने पी क्या हूँ एंगल वन के सामने साइड को ने पी आर तो पी क्या हूँ और पी आर भी एक्वल हों क्यों कि अपोल एंगल अगर एक् हो गई, given हमारे पास क्या है, qr by qs is equal to qt by pr, using first, यहां हमने first का use कर लिया, first का use करने के लिए हमने क्या किया देखो, qr by qs is equal to qt और pr, pr के जगा है मैंने क्या use कर लिया, p q, इसके जगा p q use कर लिया, equation number 2, अब इससे देखो, qr, हमारे पास क्या है, qr divided by qs, से, equal हो गया qt by qp, तो पूरी की पूरी ट्रेंगल के लिए आ गई है, तो हमारे पास है, किस ट्रेंगल के लिए, ट्रेंगल ट्रेंगल t qr के लिए, आ गई नहां हमारे पास पूरी ट्रेंगल के लिए, तो हमने क्या लिख देख दे़ Св gathered in trangle p qs and triangle यह को लिए रहा तो यह हमने प्रू कर दिया तो यू दिंग सेटनी सेकींड me यूज कर दिया हमने तो अंगल क्याओ है वो दोनों में क्या हो गया equal है क्योंकि दोनों में common भी आएगा इस triangle में भी यह तो दोनों में common हो जाएगा और तो हमारे पास यह side से common हो गया तो हमारे पास 2 side common हो गया एक angle common हो गया तो क्या बोल देंगे triangle, sorry, angle P क्या हूँ, S से similar है, triangle T क्या हूँ, R के बाई, side, angle, side, next है मारे पास, question number 5, question number 5 में क्या दे रखा है, S and T are points on side, P, R and Q, R of triangle P, Q, R, हमारे पास S और T point दे रखे हैं, sides पे, P, R, उस पे S दे रखा हैं, और R क्या हूँ, पे हमारे पास T point दे रखा है, on side, P, R and Q, R of triangle P, Q, R, such that, angle P is equal to angle R, T, S, angle P हमारे पास यहाँ है, angle P is equal to equal है, किसके angle R, T, S है, means जो angle P है, वो किसके equal है, angle R, T के equal है, show that, triangle R, P क्या हूँ, triangle R, P, Q, similar है, triangle R, T, S है, अब दोनों को similar है, प्रूव करने के लिए, angle R हमारे पास दोनों में को मना जाएगा, तो in triangle, R, P, Q, and triangle R, S, T, दोनों triangleas में हमारे पास given है, given क्या है, angle R, T, S, R, T, S equal है, किसके angle, Q, PS, S, के angle, Q, PS, क्योंकि हमारे पास, जब इसमें से ले रहे हैं, तो इसमें से हमारे पास P, ये दोनों हमारे पास equal दे रखे तो ये दोनों में क्या है, common है, तो angle r is equal to angle r, ये दोनों में common हो जाएगा, अब दो चीज़ आ हमारे पास को आ गई, तो क्या बोल देंगे angle angle similarity, जब दो angle equal होते तो third angle equal आना है याना है, क्यों कि दोनों को plus करके 180 में से minus कर देंगे, तो third भी equal आएगा, तो triangle r p क्या हो similar है, triangle r ts by angle angle similarity, next is sixth, in figure if triangle a b e, triangle a b e, congruent triangle a c d, अब हमारे पास क्या दे रखा है, triangle a b e, show that, triangle a d e, similar है, triangle a b c, अब हमें प्रूब करना है, देखो, यह दोनों congruent दे रखी हैं, और हमें प्रूब करना है कि similar है, given that, given में क्या है, triangle a b e, a b e, congruent है, triangle a c d से, इससे congruent है, तो इनको congruent प्रूब कर रखा है, congruent दे रखा है, तो हमारे पास क्या हो गया common, कुछ ना कुछ common भी आएगा, क्या द अगर दो triangle हमारे पास equal हैं, तो हम क्या बोल देंगे, कि दोनों में a b और a c है, वो क्या है, equal है by cp city, तो हमारे पास एक तो क्या है, a b is equal to a c by cp city equation, first one लिया, दूसरा हमारे पास क्या बोल देंगे, a d है, वो किसके equal होगा, a e के ये भी by cp city हो जाएगा, कि हमारे पास ये equal हैं, क्यों, जब concurrent हैं, तो simple सी चीज है, हमारे पास equal होगे ही, होगे, तो a e b है, वो a c के है, और हमारे पास a d है, वो a e के equal है, दो मिल गई हमें, in triangle a d e, in triangle a d e, और a b c, अब दोनों triangles में देखो, angle a हमारे पास, दोनों में कॉम बना जाएगा, ठीक है, angle a is equal to angle a, दूसरा ह हमारे पास क्या है, equation जो first है, उसको, sorry, जो equation second है, उसको हमने first से divide कर दिया, a d divided by a b, equal हो जाएगा, a e divided by a c, तो a d by a b is equal to a e by a c b, पिटे थियोरम में हमारा यही था, तो dividing equation second by first है, अब angle 1 a है, वो angle a के equal है, तो तीन चीज़ equal होगी, एक तो हमारे पास side होगे equal, और एक हमारे पास angle equal होगे है, तो triangle a d is similar है, triangle a b c by s a s side angle side z, next है, question number seven, in figure altitude a d, हमारे पास c figure दे रखे, इसमें altitude दे रखा है, a d, and c f of triangle a b c, और हमारे पास c f a का altitude c e, c e b है के perpendicular है, जिसके उपर है, a b के उपर, intersected triangle a b c, each other at point p, जो की at point p, p उसको cut करता है, दोनों जो altitude उनको cut करने के लिए, p point हमारा, show that, हमें prove करना है, triangle a e p, similar है, triangle c d p, a e p, triangle a e p, ईंतihen के गुष्चर D antibiotics a K-Man, kتهूर में पा और सकते हैं, कि विए आपला है, तो सबा सकते हैं, the झाल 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 झाल